अफसोस इस बात का नहीं है कि मौत बेरहम है, अफसोस इस बात का है कि अस्पताल बेरहम क्यों है और ये कहाने भी इस परिपाटी का नुपालन करती है, इसलिए यहां घटनाएं अतिशयोक्ति पूर्ण और विश्वसनियता ऐसी रचनाओं के मुल्यांगन की कसोटी नहीं हो सकती प्रस्तुत पाठ में हस्ते हस्ते ही हमारे भीतर इस बात की समझ पैदा हो जाती है कि कार्यालेई तोर तरीकों में पाया जाने वाला विस्तार कितना निरर्थक और कितना हस्यास्पद है बात यहीं तक नहीं रहती, इस कार्याले व्यवस्था के समवेदन शोइन एवं अमानविय होने का पक्ष भी हमारे सामने आता है तो लीजिए प्रस्तुत है जामुन का पेड़ रात को बड़े जोर का जखकर चला, सेकेटरेट के लौन में जामुन का एक पेड़ गिर पड़ा सवेरी को जब माली ने देखा तो उसे पता चला कि पेड़ के निचे एक आदमी दबा पड़ा है माली दोड़ा दोड़ा चपरासी के पास गया, चपरासी दोड़ा दोड़ा किलर्क के पास गया किलर्क दोड़ा दोड़ा सुप्रिम टेंडेंट के पास गया, सुप्रिम टेंडेंट दोड़ा दोड़ा बाहर लोन में आया मिनटों में गिरे हुए पेड़ के नीचे दबे हुए आदमी के चारों और भीड इखटी हो गई बेचारा जामुन का पेड़ कितना फलदार था एक किलर्क बोला और इसकी जामुने कितनी रसीली होती थी दूसरा किलर्क याद करते हुए बोला मैं फलो के मौसम में जोली भर कर ले जाता था मेरे बच्चे इसकी जामुने कितनी खुशी से खाते थे तीसरा कलर्क लगभग रुआसा होकर बोला मगर यह आदमी माली ने दबे हुए आदमी की तरफ इशारा किया हाँ यह आदमी सुप्रिम टेंडेंट सोच में पड़ गया पता नहीं जिन्दा है कि मर गया एक चप्रासी ने पूछा मर गया होगा इतना भारी पेड जिसकी पीट पर गिरे वे बच कैसे सकता है दूसरा चप्रासी बोला नहीं मैं जिन्दा हूँ दबे हुए आदमी ने बड़ी कठिंता से करहाते हुए कहा जिन्दा है एक किलर्क ने ताज्जुब से कहा पेड को अठा कर इसे जल्दी से निकाल लेना चाहिए माली ने सुझाव दिया मुश्किल मालूम होता है एकसुस्त कामचोर और मोटा चप्रासी बोला पेड का तना बहुत भारी और वजनी है माली बोला क्या मुश्किल है अगर सुप्रिंटेंडेंट साब हुकम दें तो अभी पंदरवीस माली चप्रासी कलर्क लगा कर पेड के नीचे से दबे हुए आदमी को निकाला जा सकता है माली ठीक कहता है बहुत से कलर्क एक साथ बोल पड़े लगाओ जोर हम तयार है एक साथ बहुत से लोग पेड को उठाने को तयार हो गए ठैरो सुप्रिंटेंडेंट बोला मैं अंडर सेक्रेटरी से पूछ लूँ सुप्रिंटेंडेंट अंडर सेक्रेटरी के पास गया अंडर सेक्रेटरी डिप्टी सेक्रेटरी के पास गया डिप्टी सेक्रेटरी जोएंट सेक्रेटरी के पास गया चीफ सेक्रेटरी मिनिस्टर के पास गया मिनिस्टर ने चीफ सेक्रेटरी से कुछ कहा चीफ सेक्रेटरी ने जुएंट सेक्रेटरी से कुछ कहा जुएंट सेक्रेटरी ने डिप्टी सेक्रेटरी से कुछ कहा डिप्टी सेक्रेटरी ने अंडर सेक्रेटरी से कहा फाइल चलती रही इसी में आधा दिन बीत गया दो पहर के खाने पर दबे हुए आदमी के चारों और बहुत भीड हो गई लोग तरह-तरह की बाते करने लगे कुछ मनचले कलरकों ने समस्या को खुदी सुलजाना चाहा वे हुकूमत के फैसले का इंतजार किये बिना पेड को अपने आप अटा देने का निश्चे कर ही रहे थे कि इतने में सुप्रिम टेंडेंट फाइल लिए भागा-भागा आया और बोला हम लोग खुद इस पेड को नहीं अटा सकते हम लोग व्यापार विभाग से संबन देते हैं और यह पेड की समस्या है जो क्रिशी विभाग के अदीन है मैं इस फाइल को अरजेंट मार करके क्रिशी विभाग में बेज रहा हूँ महां से उत्तर आते ही इस पेड को हटवा दिया जाएगा दूसरे दिन क्रिशी विभाग से उत्तर आया कि पेड व्यापार विभाग के लौन में गिरा है इसलिए इस पेड को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी व्यापार विभाग पर पढ़ती है यह उत्तर पढ़कर व्यापार विभाग को गुस्सा आ गया उन्होंने फोरण लिखा कि पेडों को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी करशी विभाग पर लागू होती है, व्यापार विभाग का इससे कोई संबंद नहीं है दूसरे दिन भी फाइल चलती रही, शाम को जवाब आ गया हम इस मामले को होटी कल्चर डिपार्टमेंट के हवाले कर रहे हैं, क्योंकि यह एक फलदार पेड का मामला है और एग्री कल्चर डिपार्टमेंट अनाज और खेती वारी के मामलों में फैसला करने का हकदार है जामुन का पेड चूंकि एक फलदार पेड है इसलिए ये पेड होटी कल्चर डिपार्टमेंट के अंतरगत आता है रात को माली ने दबे हुए आदमी को दालभात खिलाया जबकि उसके चारों तरफ पुलिस का पहरा था कि कहीं लोग कानुन को अपने हाथ में लेकर पेड को खुद हटाने की कोशिश ना करें मागर एक पुलिस कॉंस्टेबल को दया आ गई और उसने माली को दबे हुए आदमी को खनक लाने की जाज़त दे दी माली ने दबे हुए आदमी से कहा तुमारी फाइल चल रही है उमीर है कल तक फैसला हो जाएगा दबा हुआ आदमी कुछ नहीं बोला माली ने पेड के तने को ध्यान से देख कर कहा अच्छा हुआ कि तना तुमारे कूले पर गिरा अगर कमर पर गिरता तो रीड के हड़ी तूट जाती दबा हुआ आदमी फिर भी कुछ नहीं बोला माली ने फिर कहा तुमारा यहां कोई वारिस है तो मुझे उसका अतापता बताओ मैं उन्हें खबर देने की कोशिश करूँगा मैं लावारिस हूँ दबे हुए आदमी ने बड़ी मुश्किल से कहा माली खेद प्रकट करता हुआ वहां से हट गया तीसरे दिन होटी कल्चर डिपार्टमेंट से जवाब आ गया बड़ा कड़ा जवाब था और व्यंगपूर्न भी होटी कल्चर डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी साहित प्रेमी आदमी जान पड़ता था उसने लिखा था आश्चर रहे है इस समय जब हम पेड लगाओ स्कीम उचे इस तर पर चला रहे हैं हमारे देश में ऐसे सरकारी अफसर भी मौझूद हैं जो पेडों को काटने का सुझाओ देते हैं इस पर एक मन्चले ने कहा अगर पेड काटा नहीं जा सकता तो इस आदमी को काट कर निकाल दिया जाए यह देखिए उस आदमी ने शारे से बताया अगर इस आदमी को ठीक बीच में से यानि धर से काटा जाए तो आदा आदमी इदर से निकल जाएगा आद आदमी उदर से बहार आ जाएगा और पेड़ वहीं कवहीं रहेगा मगर इस तरह तो मैं मर जाओंगा दबे हुए आदमी ने आपती प्रकट करते हुए कहा यह भी ठीक कहता है एक कलर्ट बोला आदमी को काटने वाली युक्ती प्रस्तुत करने वाले ने भरपूर विरोध किया आप जानते नहीं है आजकल प्लास्टिक सरजरी कितनी उन्नती कर चुकी है मैं तो समझता हूँ अगर इस आदमी को बीच में से काट कर निकाल लिया जाए तो प्लास्टिक सरजरी से धड़ के स्थान से इस आदमी को फिर से चोड़ा जा सकता है इस बार फाइल को मेडिकल डिपार्टमेंट में भेज दिया गया मेडिकल डिपार्टमेंट ने फौरन एक्चन लिया और जिस दिन फाइल उनके विभाग में पहुंची उसके दूसरे ही दिन, उन्होंने अपने विभाग का सबसे योग प्लास्टिक सर्जन छान भी इनके लिए भेज दिया, सर्जन ने दबे हुए आदमी को अच्छी तरह टटोल कर, उसका स्वास्थ देखकर, खून का दबा रात को माली ने दबे हुए आदमी के मुँ में खिचडी डालते हुए उसे बताया, अब मामला उपर चला गया है, सुना है कल सेक्रेटरेट के सारे सेक्रेटरियों की मेटिंग होगी, उसमें तुम्हारा केस रखा जाएगा, उमीद है सब काम ठीक हो जाएगा, दबा क्या तुम शायर हो? दबे हुए आदमी ने धीरे से सिरहिला दिया, दूसरे दिन माली ने चप्रासी को बताया, चप्रासी ने कलर्क को, कलर्क ने हेड कलर्क को, थोड़ी ही देर में सेक्रेटरेट में ये अफवा फैल गई कि दबा हुआ आदमी शायर है, बस फिर क्या थ लोगों का जुंड का जुंड शायर को देखने के लिए उमड पड़ा इसकी चर्चा शहर में भी फैल गई और शाम तक गली-गली से शायर जमा होने शुरू हो गए सेकेटरेट का लौन भाती-भाती के कवियों से भर गया और दबे हुए आदमी के चारों और कवि सम्मेलन का सा वातावरन उत्पन हो गया सेकेटरेट के कई किलर्क और अंडर सेकेटरी तक जिन्हें साहित और कविता से लगाव था रुक गए कुछ शायर दबे हुए आदमी को अपनी कविताएं और दोहे सुनाने लगे कई किलर्प उसको अपनी कविता पर आलोचना करने को मजबूर करने लगे जब यह पता चला कि दबा हुआ आदमी कवी है तो सेक्रेटरेट की सब कमेटी ने फैसला किया चूंकि दबा हुआ आदमी कवी है इसलिए इस फाइल का संबंद ना एगरी कल्चर डिपार्टमेंट से है ना होटी कल्चर डिपार्टमेंट से बलकि सिर्फ कल्चरल डिपार्टमेंट से है कल्चरल डिपार्टमेंट से अनरोध किया गया कि जल्द से जल्द मामले का फैसला करके अभागे कवी को इस फलदार पेड से छुटकारा दिलाया जाए फाइल कल्चरल डिपार्टमेंट के अनेक विभागों से गुजरती हुई साहित अकादमी के सेकरेटरी के पास पहुची बेचारा सेकरेटरी उसी समय अपनी गाड़ी में सवार होकर सेकरेटरेट पहुचा और दबे हुए आदमी से इंटेर्व्यू लेने लगा तुम कवी हो? उसने पूछा जी हाँ दबे हुए आदमी ने जवाब दिया किस उपनाम से शोबित हो? ओस सेकरेटरी जोड से चीखा क्या तुम वही ओस हो? जिसका गद्य संग्रे ओस के फूल अभी हालिये में प्रकाशित हुआ है दबे हुए कवी ने हुखार में सिर हिलाया क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो? सेकरेटरी ने पूछा नहीं सेकरेटरी जोड से चीखा इतना बड़ा कवी ओस के फूल का लेखक और हमारी अकादमी का मेंबर नहीं है? उफ! कैसी भूल हो गई हमसे कितना बड़ा कवी और कैसी अंधेरी गुमनामी में दबा पड़ा है गुमनामी में नहीं सेकरेटरी फॉरन बोला और फॉरन उसने अपने विभाग में रिपोर्ट की दूसरे दिन सेकरेटरी भगा भगा कवी के पास आया और बोला मुबारक हो! मिठाई खिलाओ! हमारी सरकारी साहित्ते अकादमी ने तुम्हें अपनी केंद्री शाखा का मेंबर चुन लिया है ये लो चुना पत्र! मगर मुझे इस पेड़ के नीचे से तो निकालो! दबे हुए आदमी ने करहा कर कहा उसकी सांस बड़ी मुश्किल से चल रही थी और उसकी आँखों से मालूम होता था कि वे घूर पीड़ा और दुख में पड़ा है हम यह नहीं कर सकते! सेक्रेटरी ने कहा और जो हम कर सकते थे वे हमने कर दिया बलके हम तो यहां तक कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ तो तुमारी वीवी को पेंशन दे सकते हैं अगर तुम दरख्वास दो तो हम वे भी कर सकते हैं मैं अभी जीवित हूँ कवी रुकरुक कर बोला मुझे जिन्दा रखो मुसीबत यह है सरकारी साहित अकादमी का सेक्रेटरी हाथ मलते हुए बोला हमारा विभाग सिर्फ कल्चर से संबन देता है पेड काटने का मामला कलम दवात से नहीं आरी कुलाडी से संबन देता है उसके लिए हमने फॉरेस डिपार्टमेंट को लिख दिया है और अर्जेंट लिखा है शाम को माली ने आकर दबे हुए आदमी को बताया कल फॉरेस डिपार्टमेंट के आदमी आकर इस पेड को काट देंगे और तुम्हारी जान बचा लेंगे माली बहुत खुश था दबे हुए आदमी का स्वास्त जवाब दे रहा था मगर वे किसी ना किसी तरह अपनी जीवन के लिए लड़े जा रहा था कल सवेरे तक किसी ना किसी तरह उसे जीवित रहना है दूसरे दिन जब फॉरेस डिपार्टमेंट के आदमी आरी कुलहारी लेकर पहुँचे तो उनको पेड काटने से रोप दिया गया मालूम हुआ कि विदेश विवाग से हुकमाया था कि इस पेड को ना काटा जाए कारण यह था कि इस पेड को 10 साल पहले पीटोनिया राज्य के प्रधान मंत्री ने सेकेटरेट के लौन में लगाया था अब अगर यह पेड काटा गया तो इस बात का काफी अंदेशा था कि पीटोनिया सरकार से हमारे संबन्द सदा के लिए खराब हो जाएंगे मगर एक आदमी की जान का सवाल है एक किलर्क चिल लाया दूसरी और दो राज्यों के संबन्दों का सवाल है और यह भी तो समझो कि पीटोनिया सरकार हमारे राज्य को कितनी साहत देती है क्या हम उनकी मित्रता की खातिर एक आदमी के जीवन का भी बलदान नहीं दे सकते कवी को मर जाना चाहिए निसंदे अंडर सेक्रेटर ने सुप्रिम टेंडनेंट को बताया आज सवेरे प्रदान मंतरी दौरे से वापस आ गए है आज चार बजे विदेश विभाग इस पेड़ की फाइल उनके सामने पेश करेगा जो वे फैसला देंगे वही सब को सुईकार होगा शाम के पाँच बजे स्वेम सुप्रिम टेंडन्ट कवी की फाइल लेकर उसके पास आया सुनते हो आते ही वे खुशी से फाइल को हिलाते हुए चलाया प्रदान मंतरी ने इस पेड़ को काटने का हुक्म दे दिया और इस घटना की सारी अंतर राष्टिय जिम्मेदारी अपने सिर ले लिये कल यह पेड़ काट दिया जाएगा और तुमें संकटसच छुटकारा हासिल कर लोगे सुनते हो आज तुमारी फाइल पूर्ण हो गई मगर कवी का हाथ ठंडा था आखों की पुतलिया निरजी और चीटियों के एक लंबी पांथ उसके मुँ में जा रही थी उसके जीवन की फाइल भी पूर्ण हो चुकी थी तो ये थी हासिवेंग रचना मैं उमीद करती हूँ आपको कारेलही तोर तरीकों के बारे में इस हासिवेंग से जानकारी मिली होगी पाठ आपको समझ में आया होगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्ता